नमस्कार, मैं Avinash Bhaskar Chate, motivational speaker और कॉर्पोरेट ट्रेनर। कुछ दिन पहले मैंने ये किताब लॉन्च की थी, the winning edge. Self help industry से ये किताब थी, the champions mindset इसका टैगलाइन था। अब मुझे बताने में काफ़ी आनंद हो रहा है कि बुक को काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स मिल रहा है, लेकिन बहुत सारे कमेंट्स और बहुत सारे मैसेजेस मेरे पास आए जिन्होंने ये बुक परचेस नहीं किया है। उनका ये कहना था कि सर बुक में एग्जैक्टली है क्या, उस टॉपिक्स के ऊपर थोड़ा सा आप वीडियो के जरिए बताइए ताकि हम लोगों को इंटरेस्ट जनरेट हो, ताकि हम लोगों को समझ में आए एग्जैक्टली बुक में है क्या। तो मैंने सोचा क्यों ना इसके ऊपर कुछ वीडियो बनाए जाए और कुछ टॉपिक्स इसमें से डिस्कस किए जाए। तो चलिए आज के वीडियो में भी विनिंग एज के बारे में बात करते हैं। पेज नंबर लेते हैं, पेज नंबर 23। चैप्टर का नाम है the apprenticeship, the champions blueprint. अब स्पेसिफिकली बुक में पेज नंबर 23 पे जो सेकंड पैराग्राफ है उसमें स्पेसिफिकली डिस्कस किया है इंडियन ग्रेजुएट्स के ऊपर, हमारे जो भारत के यूथ है उनके ऊपर डिस्कस किया है। इसमें मैंने बताया है कि कैसे इंडियन ग्रेजुएट्स जो है वो तो बहुत प्लेंटी है, बहुत ज़्यादा है। भारत में आप सब लोग जानते हैं कि ग्रेजुएशन का रेशो बहुत ज़्यादा है, यानी पास आउट का रेशो बहुत ज़्यादा है। लेकिन उसके वर्सेस में अगर आप देखोगे तो एम्प्लॉयमेंट रेशो उतना अच्छा नहीं है, अनएम्प्लॉयमेंट का बहुत ज़्यादा शोर है। अगर आप ग्रेजुएट्स में देखोगे तो सबसे ट्रेंडिंग टॉपिक, सबसे हॉट टॉपिक, कॉलेजेस में भी चले जाइए, सबसे हॉट और ट्रेंडिंग टॉपिक यही है कि अनएम्प्लॉयमेंट भारत का बहुत ज़्यादा है, जॉब्स यहाँ पे नहीं है, जीडीपी नीचे जा रहा है, सरकार खराब है, व्हाटएवर। तो प्रॉब्लम बेसिकली बहुत सिंपल है इंडियन ग्रेजुएट्स में, फियर है जॉब को लेके, जॉब उनके पास है नहीं, ये बहुत बड़ा फियर है। अब इस स्पेसिफिक पेज नंबर 23 पे जैसे मैंने आपको कहा, सेकंड और थर्ड पैराग्राफ में भी इसी विषय के ऊपर चर्चा की है। अब मेरा खुद का एक्सपीरियंस ये कहता है कि जॉब बेसिकली कम नहीं है, जॉब अच्छे हैं मार्केट में। The problem is with Indian graduates. हम लोगों के पर्सपेक्टिव में प्रॉब्लम है, हम लोग जॉब को जिस तरीके से देखते हैं, जिस नज़रिए से देखते हैं, उसमें प्रॉब्लम है। देखिए, जितने भी इंडस्ट्रीज़ में मैं गया हूँ एज अ कॉर्पोरेट ट्रेनर, मैंने देखा है इंडस्ट्रियलिस्ट के पास अच्छी मैन पावर नहीं है, मैन पावर की कमी है। वो लोग तो चाहते हैं कि अच्छे लोग कंपनी में आए, लेकिन क्या करें, अच्छे लोग मिल नहीं पाते हैं। तो इंडस्ट्रियलिस्ट के पर्सपेक्टिव से आप देखोगे तो उनके पास अच्छा मैन पावर नहीं है, और स्टूडेंट्स के पर्सपेक्टिव से आप देखोगे तो उनके पास अच्छे जॉब नहीं है। तो अगर डेप्थ में जाके देखेंगे, आइसबर्ग के नीचे का बहुत बड़ा एरिया अगर आप देखोगे तो प्रॉब्लम कुछ और ही है। प्रॉब्लम बेसिकली ये है कि पिछले 10-12 सालों में इंडियन ग्रेजुएट्स जो पास आउट हुए और जो जॉब को लगे, उन्होंने कुछ ट्रेंड को चेंज किया है। यानी मैं बताने की क्या कोशिश कर रहा हूँ, मेरा मानना यह है कि पिछले 10-12 सालों में इंडियन ग्रेजुएट्स ने जॉब को अप्लाई किया, उनको जॉब मिल भी गई, लेकिन जॉब वो स्विच करते रहे, यानी after every 6 months 8 months every fresher या एवरी प्रोफेशनल को ये लगता है कि मुझे सब कुछ आता है, या कोई उनको सीनियर फीडबैक देने का प्रयास करता है तो वो फीडबैक को ले नहीं पाते। इससे क्या हुआ है, वो पैसों के पीछे भागते भागते कंपनी शिफ्ट करते रहे हैं, यानी 6 महीने में कंपनी शिफ्ट कर दिया, 8 महीने में शिफ्ट कर दिया, 3 साल के रिज्यूम में देखोगे तो 2-3 बार कंपनी शिफ्ट किया है, 2-3 बार जॉब शिफ्ट किया है। तो पिछले 10-12 सालों में ये बहुत हुआ है हमारे यूथ से। तो इनका ये जो ट्रैक रिकॉर्ड देखते हुए इंडस्ट्रियलिस्ट के माइंडसेट में एक परसेप्शन बन गया है, एक ट्रेसिंग ऐसा हो गया है कि जो फ्रेशर है उनको नहीं लेना है क्योंकि ये अनस्टेबल होते हैं, ये जॉब स्विच करते हैं, तो फ्रेशर को अपॉर्चुनिटी नहीं मिलती है, जिसके कारण फिर अनएम्प्लॉयमेंट का रेशो बढ़ता है। तो प्रॉब्लम बेसिकली क्या है? प्रॉब्लम बहुत सिंपल है। एज ए इंडियन ग्रेजुएट, अगर आप अभी इंजीनियरिंग में हो या आप ग्रेजुएट पास आउट होने वाले हो, अगर आप जॉब के लिए सर्च कर रहे हो तो आपको कंपनी बार बार बदलनी नहीं है, एटलीस्ट शुरुआती कुछ सालों में। इसी विषय के ऊपर चर्चा की है। इसमें मैंने कहा है अप्रेंटिसशिप का एक पीरियड होता है हर किसी के लाइफ में। जैसे आप करियर की शुरुआत कर रहे हो तो 4-5 साल आपको देने हैं, हर किसी के एक्सपर्टीज के, हर किसी के इंडस्ट्री के ऊपर वो डिपेंडेंट है। लेकिन मोस्ट इंपॉर्टेंट आपको ये समझना है कि आप किसी भी जॉब के लिए अप्लाई करते हो और आपको जॉब मिलता है तो उस जॉब में कुछ दिन स्टेबल रहिए, पैसों के पीछे मत भागिए, उसमें से लर्निंग लेने का प्रयास कीजिए, उसमें से ऑब्जर्वेशन लेने का प्रयास कीजिए और फिर उसको प्रैक्टिकल इंप्लीमेंटेशन में कन्वर्ट करना है। प्रॉब्लम बेसिकली यही है कि 6 मंथ्स बाद, 8 मंथ्स बाद हम लोगों को लगता है कि हमें सब कुछ आता है, हम लोगों को लगता है कि हम अब सब कुछ जानते हैं और उस चक्कर में फिर जॉब बदलते रहते हैं और 3-4 साल बाद हमारा रिज्यूम खराब हो जाता है क्योंकि हम अनस्टेबल उसमें दिखाई देते हैं। कंपनी को लगता है कि ये कंपनी ज्वाइन तो करता है लेकिन कुछ साल बाद ये कंपनी बदलता है, तो इसका मतलब है ये अनस्टेबल है और इसी के चलते फिर हम लोगों को अच्छे जॉब नहीं मिल पाते। तो इसी विषय के ऊपर, इसी स्पेसिफिक टॉपिक के ऊपर मैंने इसमें डिस्कशन किया है कि फीडबैक को कैसे लिया जाए, कैसे अप्रेंटिसशिप का पीरियड होता है हर किसी के लाइफ में, उसको हम लोगों को कंप्लीट करना है, तब जाके आप आपके लाइफ में मास्टरी हासिल कर सकते हो। अगर आप इस बुक के लिए एक्साइटेड है, ये बुक परचेस करना चाहते हैं तो आप अमेजॉन या फ्लिपकार्ट पे जाके इस बुक को परचेस कर सकते हैं। इसमें बहुत सारे अलग अलग टूल्स एंड टेक्निक्स दिए हैं जो आपके बिहेवियर को चेंज करेंगे, आपके इमोशनल मैनेजमेंट को सही करेंगे और आपको आपके फील्ड में मास्टरी हासिल करने में मदद करेंगे। आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। आने वाले कुछ वीडियो में मैं इसी प्रकार से विनिंग एज में से कुछ टॉपिक्स लूंगा, आपको बताने का प्रयास करूंगा कि विनिंग एज में एग्जैक्टली क्या क्या दिया हुआ है, ताकि आप आपके लाइफ में बेहतर बन सके, नेक्स्ट लेवल पर जा सके। मैं चलता हूँ, नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए I am signing off. Thank you so much. जय हिंद।